हाँ तो आदरणीय हमारे बुजुर्गों एवं नौजवान साथियों व प्यार करने बच्चों और हमारी माता बहनें, Trimurti Cassette के माध्यम से हम आपके समक्ष ये kissa ramayan का सुना रहे हैं, जिसे धनुष यज्ञ लक्ष्मण परशुराम संवाद में कहा जाता है। तो किस प्रकार से आइए एक बार बड़े प्रेम से बोलेंगे। बोलो श्री रामचंद्र भगवान की। अरे मंगल भवन य मंगल हारी, मंगल भवन य मंगल हारी, द्रवहो सो दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरो नाथ मम संकट भारी। अरे अब प्रभु कृपा करो यही भांति, अब प्रभु कृपा करो यही भांति, सब तज भजन करो दिन राती। अरे सुमिर पवन सुत पावन नामू, ए सुमिर पवन सुत पावन नामू, अपने बस कर राखे रामू। अरे जाकी रही भावना जैसी, हाँ जाकी रही है भावना जैसी, प्रभु मूर्ति देखी तिन तैसी। आ हाँ तो मेरे भगवत प्रेमियों, इधर में ऋषि विश्वामित्र अपनी यज्ञ को करते हैं, तो बंधुओं निशाचर उनकी यज्ञ को पूर्ण नहीं होने देते हैं। इधर में विष्णु भगवान ने त्रेता के चौथे चरण में अयोध्यापुरी महाराज दशरथ के यहाँ जन्म लेते हैं, चारों कलाओं से और चारों भाइयों के सहित। तो कैसे यज्ञ विध्वंस करते हैं राक्षस, और क्या होता है भैया रामवीर? अरे यज्ञ किया मुनिवर ने वन में असुर आ गए काले, यज्ञ में भंगा डाले, यज्ञ में यज्ञ में भंगा डाले। अरे यज्ञ किया मुनिवर ने वन में असुर आ गए काले, यज्ञ में भंगा डाले, यज्ञ में यज्ञ में भंगा डाले।
और भैया बड़े बड़े निशाचर विश्वामित्र को और महात्मा थे उनको सबको डराते हैं, यज्ञ को विध्वंस करते हैं। तो कैसे करते हैं भैया? संतो मुनवर भगाए मार मार के, देत मोहरा डराते फार फार के। संतो मुनवर भगाए मार मार के, देत मोहरा दिखाते फार फार के। और क्या, यज्ञ पूर्ण हुआ ना सार सार के, भंग कीने है हर डर डर के। और क्या भैया, अब करते हैं प्रण मन ही मन में विश्वामित्र निराले, यज्ञ में भंगा डाले, यज्ञ में यज्ञ में भंगा डाले। अरे यज्ञ किया मुनिवर ने वन में असुर आ गए काले, यज्ञ में भंगा डाले, यज्ञ में यज्ञ में भंगा डाले। इस प्रकार से मेरे बंधुओं, निशाचरों के भय से विश्वामित्र जी भयभीत हो जाते हैं। कहने लगे, हे विधाता, ये कैसी लीला है, ये निशाचर हमको डराते हैं और हम किस प्रकार से अपना जीवन इस जंगल में व्यतीत करें हैं मेरे नाथ। और क्या भैया, इधर में जब पता चलता है विश्वामित्र को कि पृथ्वी का भार उतारने वाले अयोध्यापुरी में महाराज दशरथ के यहां प्रकट हो चुके हैं, क्यों ना मुझे उनसे सहायता लेनी चाहिए। आहा, ये प्रण करके आज विश्वामित्र और चलते हैं कहां? अयोध्यापुरी। और क्या होता है, विश्वामित्र अवधपुर आए हैं, देख दशरथ उन्हें हरोसाए हैं।
विश्वामित्र अवधपुर आए हैं, देख दशरथ उन्हें हरोसाए हैं। और भैया राम और लक्ष्मण वहां बुलवाए हैं, दोनों मुनिवर के मन अति भाई हैं। जैसे ही राम लक्ष्मण को देखा और उनके पिता दशरथ ने कहा कि हे बेटा राम, हे बेटा लक्ष्मण, ये ऋषि विश्वामित्र हैं, इन्हें प्रणाम करो। आज दोनों भाई झुक करके गुरुदेव को प्रणाम करते हैं। जैसे ही विश्वामित्र की निगाह मिलती है, आहा, गदगद कंठ हो जाता है। और राम और लक्ष्मण वहां बुलवाए हैं, दोनों मुनिवर के मन अति भाई हैं। अब कहने लगे मुनिवर उलझन में कर दो मेरे हवाले, यज्ञ में भंगा डाले, यज्ञ में यज्ञ में भंगा डाले। आ, आज इस प्रकार से मेरे बंधुओं, तो कहा है तुलसीकृत रामायण में, असुरों के डर से मुनि गए बहुत घबराए, विश्वामित्र हरि लैन हित सो दशरथ की निहराए। श्री दशरथ महाराज के यहाँ अयोध्यापुरी में विश्वामित्र जब पहुंचे हैं, निशाचरों से भयभीत होकर के जैसे राजन ने देखा विश्वामित्र को, श्री दशरथ महाराज ने लय मुनि अत सन्मानो, कहे कारण मुनि आगमन सो कहिए सेवक जान। महाराज आज अहो भाग्य हैं जो कि मेरे घर में आपके चरण पधारे हैं। राम लक्ष्मण को बुलाया, गुरु का आशीर्वाद दिलवाया। राम लक्ष्मण ने देखा है तो आज विश्वामित्र की निगाह मिलते ही मुस्कराने लगे हैं और उन्होंने कहा, हे महाराज कहो मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूं। बोले, हे राजन, मैं निशाचरों से भयभीत होकर के आज थोड़ी सी याचना आपसे करने के लिए आया हूं। बोले महाराज ऐसी कौन सी बात है, कहो ना, मैं तो आपका सेवक हूं। हाँ हाँ क्यों नहीं, इसीलिए तो मैं आया हूं। मुझे आपके दोनों बेटा राम और लक्ष्मण चाहिए कुछ दिनों के लिए। क्या कहा? हाँ, बड़े बड़े निशाचर हैं। हे राजन, मैं यज्ञ को करता हूं तो मेरे यज्ञ को वो विध्वंस कर देते हैं। जैसे ही राम लक्ष्मण का नाम लिया, नहीं नहीं महाराज नहीं, ये कैसा कह डाला आपने।
कहाने चरयाति घोर कठोरा। महाराज, कहाँ तो बड़े बड़े राक्षस और कहाँ हे नाथ, आज आपने मेरे दिल की बात आपने छीन ली। मैं कैसे कहूं, बड़े बड़े निशाचरों का सामना भला मेरे ये दोनों राजकुमार कैसे कर सकते हैं। कहाने चरयाति घोर कठोरा, कहाँ सुंदर सोत परम किशोरा। सोने राजा अति प्रिय बानी रामा, सोने राजा अति अप्रिय बानी, हृदय कंप मुखी दूती कुमिलानी। आ हे ऋषिवर, भला मैं अपने राजकुमारों को कैसे दे सकता हूँ? आप सोचिए ना मेरे नाथ, ये चौथेपन में मैंने चार पुत्रों का मुख देखा है। वैसे तो मेरे चारों ही पुत्र प्यारे हैं, लेकिन राम लक्ष्मण मेरी आंखों के तारे हैं। क्या कहा, आप देने से इनकार करते हो? हाँ, ये संभव की बात है। नहीं राजन, मुझे ऐसी उम्मीद नहीं थी तेरे से। अरे भूल गया, धर्म कर्म के हर एक कार्य तूने भी तो किए हैं, भला इनको मुझे देने से क्या रोकता है रे? अरे ओ राजा, यही है वो परम पिता परमेश्वर जो कि पृथ्वी का भार उतारने के लिए तेरे यहाँ प्रकट हुए हैं। महाराज, राम लखनऊ की बारी है ओ मारिया, राम लखनऊ की बारी है ओ मरिया, कैसे करूं आरोपण ओ मुनि, राम लखनऊ ने नने तारी उजियारे।
हे राजा, आप सोचो, सोचो तो सही, भला तीन लोक के नाथ आपके यहाँ प्रकट हैं, मैं उन्हें लेने के लिए आया हूं, आप इनकार न करो। मुनिवर से यो बोले तो सूरत ठान रहे क्यों ठाने हो। चौथे पलों में कुमार मिले हैं, सुंदर सोगड़ सोजान हो। भेज दिए करो संग तुम्हारे, भेज दिए करो संग तुम्हारे, निकल पड़ेंगे प्राण हो। सुने सुने दिखेंगे ये महल नगरिया, सुने सुने दिखेंगे ये महलो नगरिया। कैसे करूँ आरोपण मुनि राम लखन ने नने तारे ओजियारे। हे राजन, देख लो, यदि आप देने से इनकार करते हो तो मुझ जैसा महात्मा क्रोधी भी न देखा होगा। एक बार और सोचो। हे राजन, क्या भूल गए तुम धर्म कर्म के काज हो। सूर्य वंश के सूरवीर तुम बनते हो महाराज हो। मोह माया के जालों में फंस करो, मोह माया के जालों में फंस करो, कैसे पड़े गए आज हो।
भूप भैया त्यारी अकली बाबरिया, भूप भैया त्यारी अकली बाबरिया, कैसे करूँ रोपण मुनि राम लखन ने नने तारे ओजियारे। आ इस प्रकार से बंधुओं जो आज वचन सुने हैं तो एकदम से क्रोधित हो जाते हैं। विश्वामित्र कहने लगे, ओ राजा दशरथ, तेरी अयोध्यापुरी को मैं भस्म करता हूं। हाय हाय, इतने में ही गुरु वशिष्ठ जी आ जाते जिनके कुल गुरु थे। देखते ही उनके क्रोध को कहने लगे, ठहरो ठहरो ऋषिराज ठहरो। हाय हाय, जो ही देखा आज वशिष्ठ को, विश्वामित्र कहने लगे, देख लिए तुम्हारे आहा शिष्य, तुम कहते थे कि मेरे शिष्य ऐसे हैं वैसे हैं, लेकिन आज जरा तुच्छ सा काम पड़ा तो इनकार कर दिया। नहीं नहीं महाराज, ऐसी कोई बात नहीं, देने से इनकार नहीं कर सकते। आज बंधुओं वशिष्ठ जी ने उन्हें समझाया महाराज दशरथ को, आज दोनों पुत्रों को उनके अर्पण किया और लेकर के आज पुत्रों को चले। विश्वामित्र जैसे ही बियाबान जंगल में पहुंचे तो पहले ताड़का का वध किया। ताड़का जैसे ही मिली, ताड़का का वध करके आज जो पहुंच जाते हैं यज्ञ भूमि में, और वहां दोनों भैया बड़े हर्ष के साथ पहरा देते थे। राम कहने लगे, हे गुरुदेव, अब तुम यज्ञ को पूर्ण करो, हम दोनों भाई यह तैयार हैं। इस प्रकार से बंधुओं इधर में विश्वामित्र जी यज्ञ करते हैं और सुबह मारीच का इधर भगवान वध करते हैं। और इधर में जनकपुरी में क्या होता है भैया, महाराज जनक जी बड़े बेचैन थे। इधर में रानी सुनैना देख करके प्रीतम को और कहने लगे, हे नाथ, तुम्हारे चेहरा पे कैसी उदासी। इधर महाराज जनक ने देखा था सीता को एक दिन धनुष उठाते, जो कि शिव का धनुष था, बहुत भारी था। उसको देख करके इधर में सीता सयानी हो जाती हैं, तो उन्हें देखते ही और दिल में लालसा लगी रहती थी कि मेरी बेटी वर के योग हो चुकी है। कैसे, तो क्या प्रण किया है, जैसे ही देखा है सीता को धनुष को उठाते, व्याकुल हैं राजा रानी, व्याकुल है राजा रानी, बेटी है गई सयानी, स्वयंवर रचाऊं मैं महान जनकपुरी के दरमियान। बंधुओं, इधर में राजा जनक धनुष प्रतिज्ञा करते हैं और देश देश के लिए निमंत्रण भिजवाते हैं। तो क्या होता है? व्याकुल है राजा रानी, बेटी है गई सयानी, स्वयंवर रचाऊं मैं महान जनकपुरी के दरमियान। राजा ने दूत पठाए, नौते सब भूप बुलाए। राजा ने दूत पठाए, नौते सब भूप बुलाए। कैसे कैसे योद्धा, कैसे कैसे राजकुमार, आहा। रावण बाणासुर जैसे स्वयंवर में राजा आए। और क्या, सज गई है नगरी सारी, चमके झिलमिल उजियारी। सज गई है नगरी सारी, चमके झिलमिल उजियारी, जाए झलकी आसमान जनकपुरी के दरमियान। और क्या भैया, इस प्रकार से बंधुओं देश देश के लिए निमंत्रण भिजवाए और पत्रिका को हाय बांच बांच करके राजा महाराजा जनकपुरी के लिए आ रहे हैं। और भैया एक पत्र लिखवायो ऋषि विश्वामित्र के लिए, जो कि अठासी हजार ऋषि थे, इधर यज्ञ किया था ना। मुनिवर पे भेजा बाना, स्वयंवर को सफल बनाना।
मुनिवर पे भेजा बाना, स्वयंवर को सफल बनाना। पढ़ करके मत सकुचाना, जल्दी से जल्दी आना। और क्या, मुनि के संग राम लक्ष्मण कियो राजा ने आगमन। मुनि के संग राम लखन कियो राजा ने आगमन। बगिया में दियो स्थान जनकपुरी के दरमियान। व्याकुल हैं राजा रानी, जय हो। व्याकुल हैं राजा रानी, बेटी है गई सयानी। स्वयंवर रचाऊं मैं महान जनकपुरी के दरमियान। आ, आज बंदो इस प्रकार से अट्ठासी हजार ऋषियों के साथ में विश्वामित्र आज राम लक्ष्मण को लेके चले हैं। तो बंधुओं, पहले ऋषि गौतम आश्रम मिला था, तो वहां अहिल्या का उद्धार करके गंगा स्नान करके जनकपुरी के मेड़े पे आ जाते हैं, जहां राजा जनक जी का बगीचा था। इधर में दूतों ने जाकर के बताया है जनक महाराज को, महाराज अरे ऋषि विश्वामित्र अठासी हजार ऋषियों के साथ में तुम्हारे नगर में पधार रहे हैं। इधर में जाकर के हाय हाय राजा जनक ने आगमन लिया और अपने बगीचा में जाके स्थान दिया। अलग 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 धुनी लग जाती हैं सब महात्मा उनकी। इधर में भगवान श्री राम लक्ष्मण के आहा सेवा का अवसर आता है तो इधर राम सेवा करते हैं, लक्ष्मण पैरा लगाते हैं। तो क्या, तो बंधु भगवान का नियम था सुबह फूल अच्छे अच्छे तोड़ करके गुरुदेव को अर्पण करते थे, गुरुदेव उनकी पूजा करते थे। इधर लक्ष्मण के दिल में लालसा लगी थी, लेकिन शर्म के वश में कुछ कह नहीं पा रहे थे। भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम जो जानने वाले घट घट के अपने भैया की बात को जान करके और क्या सोच रहे हैं और क्या कह रहे हैं। लखन चाहे देखन नगर सकुच कहे नहीं बात, प्रभु मन इच्छा जान के सो मांगी आय सुतात। अपने भैया की बात को जान करके आज प्रभु गुरुदेव से हाथ जोड़ करके कहने लगे कि हे गुरुदेव, क्या बात है कि मेरे भैया के दिल में लालसा लगी है, लेकिन शर्म से कुछ कह नहीं पा रहे हैं। बोले क्या, कौन सी लालसा? हमारे भैया नगर की शोभा को देखना चाहें कि जनकपुर कैसो है। बोले ये बात है? हाँ। आज प्रसन्न होकर के कहने लगे, जाए देखिया बो नगर सखुन धान दो भाई, करो सफल सबके नयन सुसुंदर बदन दिखाए।